हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं हूं Mj. जैसे कि फ्रेंड्स आप देख रहे हो, धीरे धीरे फ्लावरिंग बर्ड्स अभी ओपन होना शुरू हो चुके हैं हमारे PLANTS के, और जो भी फ्लावर्स अब निकलेंगे वो फाइनल साइज़ के होंगे। इससे बड़ी साइज़ के आप फ्लावर्स कभी एक्सपेक्ट करना नहीं, क्योंकि टेम्परेचर के अकॉर्डिंग आपके प्लांट अभी फ्लावर्स देने वाले हैं। अगर आपके यहाँ बहुत खूबसूरत टेम्परेचर हो, जैसे कि दिन का टेम्परेचर 25-24 के आसपास हो, रात का टेम्परेचर अगर आपके यहाँ 14-15 के आसपास हो, तो आपके यहाँ अपने आप ही क्वांटिटी में फ्लावर्स आएंगे, बड़ी साइज़ के फ्लावर्स आएंगे, खूबसूरत फ्लावर्स आएंगे। लेकिन जैसे जैसे फ्रेंड्स आपके यहाँ टेम्परेचर बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे फ्लावर्स की साइज़ भी छोटी हो सकती है और फ्लावर्स के पेटल्स भी आपको कम देखने को मिल सकते हैं। तो डिपेंड करता है आपके यहाँ टेम्परेचर के, टेम्परेचर का इफ़ेक्ट आपके PLANTS के ऊपर कितना पड़ता है। मेरे यहाँ एट प्रेजेंट जो टेम्परेचर है वो 31-32 डिग्रीज़ के आसपास टेम्परेचर है। रात का टेम्परेचर 18-19 के आसपास है। तो मेरे यहाँ जो टेम्परेचर है वो तो गर्म है। मेरे यहाँ टेम्परेचर के जो रिज़ल्ट अभी आप देख रहे हो वो ये है। जैसे कि देख रहे हो ये हमारे जो PLANTS है, इतनी साइज़ के फ्लावर्स इसने प्रोड्यूस किए हैं और इतनी क्वांटिटी में फ्लावर्स प्रोड्यूस किए हैं। अगर आप मुझे रेगुलरली फॉलो करते हो आपको पता होगा कि मैं मल्टीपल फ्लावर्स नहीं लेता। मल्टीपल फ्लावर्स का मतलब ये है कि सपोज़ ये एक स्टेम पे एक फ्लावर निकला हुआ है, नीचे से दूसरी साइड से दो छोटे छोटे फ्लावर बड्स प्रोड्यूस हो रहे होते हैं, उनको मैं पिंच कर देता हूँ। फ्लावर्स की क्वांटिटी कम आ जाती है, लेकिन फ्लावर्स की साइज़ है वो थोड़ी सी बड़ी आ जाएगी। तो ये चीज़ को मैं फॉलो करता हूँ। तो ये हिसाब से धीरे धीरे करके मेरे जो PLANTS हैं उन्होंने फ्लावरिंग्स देना शुरू किया है। अब यहाँ पे जैसे कि आप सभी को पता था फ्रेंड्स कि मेरे यहाँ नेट फाड़ के बंदर आ चुके थे। बंदर ने कुछ PLANTS को डैमेज किया था। उनमें से ये एक प्लांट है जिसका नाम है ग्रेट स्कॉट। इसके ऊपर से बहुत सारे लीव्स इसने ख़त्म कर लिए थे, फ्लावरिंग बड्स बहुत सारे काट लिए थे। वैसे ये प्लांट के ऊपर बहुत सारे फ्लावरिंग बड्स बन रहे थे, लेकिन फ्लावरिंग बड्स कुछ बंदर ने कुछ खा लिए थे और लीव्स खा लिए। दूसरा ये वाला प्लांट है जिसके ऊपर बहुत बंदर ने प्रॉब्लम क्रिएट किया था। तीसरा ये वाला प्लांट है। चौथा आगे एक प्लांट था, वो मैंने आपको पहले दिखा दिया था। तो कुछ ऐसे PLANTS थे जिसके ऊपर ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। तो ये हिसाब से फ्रेंड्स अभी एट प्रेजेंट मेरे यहाँ सिचुएशन है फ्लावर्स की। मैं फ्लावर्स की साइज़ पे ज़्यादा अभी कंसंट्रेट कर रहा हूँ, क्योंकि मैं ज़्यादा अभी क्वांटिटी पे कंसंट्रेट नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि मेरे यहाँ का टेम्परेचर क्वांटिटी के लिए सूटेबल नहीं है। अगर मैं क्वांटिटी पे जाऊँगा तो बाद में फ्लावर्स की साइज़ और छोटी हो सकती है। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है, आपके क्लाइमेटिक कंडीशंस कैसे हैं, आप किस हिसाब से क्लाइमेटिक कंडीशंस के अकॉर्डिंग फ्लावर्स लेना चाहते हो। ये जो प्लांट देख रहे हो ये है जुमेलिया अपना। जुमेलिया के ऊपर ये सारे फ्लावरिंग बड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं।
तो आज की वीडियो फ्रेंड्स ये टॉपिक पे रहेगी कि आपको अपने प्लांट की फ्लावर्स की साइज़ बड़ी कैसे करनी है। देखिए, बहुत सिंपल चीज़ है। आ, सबसे पहली चीज़ तो क्लाइमेट मैटर करता है, जो अभी सारी चीज़ें मैंने आपको बताई। क्लाइमेट आपके लिए सबसे ज़्यादा मैटर करता है, तभी जाके आपके प्लांट के ऊपर एक परफेक्ट फ्लावर्स की साइज़ निकल सकती है। लेकिन एक जैसे कि अभी आप देख रहे हो मेरे जो प्लांट के फ्लावर्स की साइज़, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतने फ्लावर्स की साइज़ मेरी होगी, लेकिन जो एक्सपेक्टेशन से थोड़ा अच्छा रिज़ल्ट मुझे मिला है, मेरे फ्लावर्स की साइज़ थोड़ी सी अच्छी मेरे को देखने को मिली है। तो उसका मेन रीज़न क्या है? देखिए, मेन रीज़न है एक करेक्ट fertilizer करेक्ट टाइम पे देना। जैसे कि फ्रेंड्स, मैंने पिछली जो पिछला मंथ था, जनवरी का मंथ था, तब मेरे प्लांट के ऊपर ज़्यादा फ्लावरिंग बड्स प्रोड्यूस नहीं हुए थे। तब मैंने नाइट्रेट बेस्ड फर्टिलाइज़र्स पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट किया था। नाइट्रेट तेरह चालीस तेरह, बाद में ज़ीरो बावन चौंतीस और पाँच चालीस अट्ठाईस, ये फर्टिलाइज़र्स पे मैंने ज़्यादा ध्यान दिया था। ये फर्टिलाइज़र्स बेसिकली रूट सिस्टम को डेवलप करने के लिए होते हैं और बाद में हमारे प्लांट के ऊपर नए शूट्स प्रोड्यूस करने के लिए ये फर्टिलाइज़र्स यूज़ किए जाते हैं। तो वो फर्टिलाइज़र्स पे फ्रेंड्स मैंने ज़्यादा ध्यान दिया था और वो फर्टिलाइज़र का रिज़ल्ट तब मुझे मिल गया था। प्लांट के ऊपर बहुत सारी न्यू शूट्स प्रोड्यूस हुई थी और प्लांट के ऊपर फ्लावरिंग बर्ड्स भी धीरे धीरे प्रोड्यूस हुए थे। लेकिन जैसे ही फ्रेंड्स मुझे अपना एक्सपेक्टेड रिज़ल्ट मिल गया, मुझे ये समझ आ गया कि भाई अब मेरे प्लांट के ऊपर से सारे फ्लावरिंग बर्ड्स प्रोड्यूस हो रहे हैं और प्लांट के ऊपर बहुत सारे न्यू शूट्स निकल चुके हैं, लीव्स निकल चुके हैं, तो अब मुझे धीरे धीरे पोटाश पे ज़्यादा ध्यान देना होगा। और यही एक की fertilizer है जिसकी वजह से आपके प्लांट के ऊपर फ्लावर्स की साइज़ अच्छी आएगी। बाद में ये भी डिपेंड करता है आपके यहाँ क्लाइमेटिक कंडीशन कैसी है, उसके साथ पोटाश कैसे मैच करता है। लेकिन पोटेशियम देना ज़रूरी होगा ये सीज़न में, ताकि आपके प्लांट के ऊपर फ्लावर्स की साइज़ अच्छी आ सके और फ्लावर्स हेल्दी हो सके। ये जो एक पीरियड रहता है, February का महीना जो रहता है, वो सबसे टफ महीना रहता है प्लांट के लिए डिजीज़ से रिलेटेड। जी हाँ, आराम से डिजीज़ आपके प्लांट के ऊपर लग सकती है। आपके प्लांट के ऊपर खास करके एफिड्स जैसी बीमारी ईजी ईजीली लग सकती है अगर आपने ध्यान नहीं दिया है, अगर आपने सही fertilizer नहीं दिया। अगर ये सीज़न में आप नाइट्रेट बेस्ड फर्टिलाइज़र्स पे ज़्यादा जाओगे तो आपके प्लांट के ऊपर ऑब्वियसली थ्रिप्स अटैक ईजीली हो जाएगा और आपके प्लांट के ऊपर एफिड्स का अटैक भी हो सकता है। एफिड सीधे आपके प्लांट के फ्लावर बड्स के ऊपर लगने वाले हैं और बाद में आपके फ्लावर बड्स की क्वालिटी को ख़राब करेगा। तो ये जो चीज़ को मेंटेन करना ज़रूरी है। पोटैश एक ऐसी चीज़ है जो पोटेशियम सल्फेट बोल लीजिए या तो ज़ीरो ज़ीरो पचास बोल लीजिए, पोटेशियम एक ऐसा fertilizer है जो प्लांट की इम्यूनिटी को डेवलप करेगा, साथ में फ्लावर्स की साइज़ को भी वो बड़ा करेगा। तो पोटेशियम सल्फेट देना बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है February की सीज़न में, क्योंकि ये सीज़न आपके लिए टफ सीज़न होगी डिजीज़ से रिलेटेड। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपको इंसेक्टिसाइड का तो स्प्रे करना ही है। वीकली वीकली बेसिस पे एमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे बिल्कुल भी miss मत करिए, क्योंकि एमिडाक्लोप्रिड एफिड्स और थ्रिप्स दोनों के लिए बहुत अच्छा काम करेगा।
तो ये दो चीज़ें पर आपको ध्यान देना है। पोटाश कितना देना है, देखिए जैसे कि मैंने पिछली वीडियोस में आपको बताया था, पोटाश डिपेंड करता है, fertilizer जो डिपेंड करता है आपके प्लांट की साइज़ के ऊपर, आपके प्लांट्स की एज के ऊपर, इसके ऊपर डिपेंड करता है। वैसे फ्रेंड्स अभी जो मैं दे रहा हूँ, मैंने पिछली वीडियो जो fertilizer की बनाई है, अगर आपने नहीं देखी है, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ पर जाके वो पूरी वीडियो आप देख लीजिए किस हिसाब से हमें fertilizer ये February की सीज़न में सेट करना है। तो fertilizer में फ्रेंड्स मैंने आपको जो डोजेज वगैरह है वहाँ पे मैंने ठीक तरीके से बताया हुआ है, तो वो हिसाब से आप डोजेज फॉलो कर सकते हो। पोटेशियम सल्फेट यानी कि ज़ीरो ज़ीरो पचास आप ज़ीरो बावन चौंतीस के साथ मिक्स करके दे सकते हो, आप पाँच चालीस अट्ठाईस के साथ मिक्स करके दे सकते हो, आप बैलेंस एन पी के के साथ भी मिक्स करके उसको दे सकते हो, कोई इश्यू नहीं होगा। जो भी fertilizer अगर आप देते हो बैलेंस एन पी के ज़ीरो बावन चौंतीस पाँच चालीस अट्ठाईस, उसके साथ आप ज़ीरो ज़ीरो पचास ज़रूर मिक्स करके दें। तेरह चालीस के तेरह चालीस तेरह के साथ भी आप ज़ीरो ज़ीरो पचास मिक्स करके दे सकते हो। तो ये हिसाब से अभी आपको फर्टिलाइजेशन फॉलो करनी है। fertilizer में पोटैश का इंग्रेडिएंट होना ज़रूरी है, तभी जाके आपका जो प्लांट है वो हेल्दी रहेगा ये सीज़न में और एफिड्स और थ्रिप्स से बचा रहेगा। तो ये एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो अभी मैंने आपके साथ शेयर की। टिल then के लिए थैंक यू फ्रेंड्स और हैप्पी Gardening.